एनडीए से राष्ट्रपति चुनाव के लिए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को लेकर के बतला दें कि शिवसेना ने भी समर्थन करने का फैसला ले लिया है। बतला दें कि शिवसेना के ज़्यादातर सांसदों की सलाह का सम्मान करते हुए राष्ट्रपति चुनाव के लिए एनडीए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देने का फैसला शिवसेना ने ले लिया है। यानी कि राष्ट्रपति चुनाव में अब शिवसेना के सांसद द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में मतदान करने वाले हैं। बतला दें कि जहां Uddhav Thackeray ने शिवसेना सांसदों के साथ में एक अहम बैठक की, तो वहीं इस बैठक में इस मुद्दे पर चर्चा की गई, जिसे लेकर के सभी ने द्रौपदी मुर्मू का साथ देने को कहा। जिसके बाद आपको बतला दें कि ज़्यादातर सांसदों ने Uddhav Thackeray को यह सलाह भी दी कि वे एनडीए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू के समर्थन में घोषणा करें। जिसके बाद सांसदों ने Uddhav Thackeray को पार्टी प्रमुख होने के नाते फाइनल फैसला लेने का हक भी दिया। लेकिन आपको बतला दें कि Uddhav Thackeray ने शिवसेना सांसदों की भावनाओं का सम्मान करते हुए एनडीए उम्मीदवार के समर्थन में जाने का निर्णय सुना दिया है। इसी के साथ आपको बतला दें कि जहां कल यह बैठक हुई तो वहीं आज एक बजे एक अहम बैठक राष्ट्रपति चुनाव से जुड़ी राजनीति को तैयार करने के लिए एनडीए के द्वारा किए जानी है। तो वहीं इस बैठक में शिवसेना के शिंदे गुट को भी आमंत्रित किया गया है। एकनाथ शिंदे की ओर से शिंदे गुट से प्रवक्ता दीपक केसरकर इस मीटिंग में शामिल होने वाले हैं। तो वहीं आपको बतला दें कि जहां एक और शिवसेना के सभी सांसद एनडीए से उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को सपोर्ट करने की बात कर रहे हैं, तो वहीं Sanjay Rawat का कहना है कि यह गलत है। दरअसल जिस तरीके से शिवसेना के सांसदों ने इस मीटिंग में द्रौपदी मुर्मू को सपोर्ट करने की बात की, तो वहीं इस पर नाराजगी जताते हुए Sanjay Rawat का कहना है कि यूपीए का सदस्य होते हुए शिवसेना एनडीए उम्मीदवार को अपना समर्थन कैसे दे सकता है। लेकिन वहीं आपको बतला दें कि आज Sanjay Rawat ने मीडिया से बात करते हुए यह साफ कहा कि द्रौपदी मुर्मू आदिवासी है, महिला है, महाराष्ट्र में आदिवासियों की बड़ी तादाद है। शिवसेना ने भी जो फैसला लिया है वह सही है। उनका कहना है कि शिवसेना की भूमिका आदिवासियों के विकास के लिए हमेशा आगे की सोच रखने वाली रही है। ऐसे में एनडीए उम्मीदवार को सपोर्ट करने की सांसदों की सलाह को मानना Uddhav Thackeray ने सही किया। बता दें कि इससे कुछ भी गलत नहीं किया गया है। पहले भी शिवसेना एनडीए में रहते हुए यूपीए उम्मीदवार प्रतिभा ताई पाटिल और प्रणब मुखर्जी को सपोर्ट कर चुकी है। एनडीए उम्मीदवार को सपोर्ट करने का मतलब बीजेपी को सपोर्ट करना नहीं होता। Bureau, city post live.